एक फिल्मी बैकग्राउंड से ताल्लुकात रखने वाली ऐसी अदाकारा जिसने बहुत कम उम्र में एक्टिंग में अपना कदम रख दिया था, वो भी सिर्फ चार साल की उम्र में, जब उन्होंने अस्सी के दशक की जाने मानी अदाकारा दीना पाठक की बेटी का रोल निभाया था। आज के समय में छोटे पर्दे के सबसे मशहूर टीवी सीरियल anupama में नजर आने वाली एक्ट्रेस rupali ganguly, जो जानी जाती हैं अपनी बेहतरीन एक्टिंग के लिए, पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में जन्मी पांच अप्रैल उन्नीस सौ सतहत्तर को बॉलीवुड के जाने माने डायरेक्टर और स्क्रीन राइटर अनिल गांगुली के घर। rupali ganguly का रुझान शुरू से ही एक्टिंग की तरफ था। यहाँ तक कि रूपाली के सगे भाई विजय गांगुली भी एक जाने माने कोरियोग्राफर हैं बॉलीवुड में, जिन्होंने कई मूवीज के गानों को कोरियोग्राफ करा है, जैसे अंधाधुन, थ्री, लव आजकल, उनमें कुछ प्रमुख फिल्में हैं। साथ ही वह फिल्म फेयर से भी सम्मानित करे गए थे। उनके द्वारा कोरियोग्राफ करे गई दो हज़ार सत्रह की फिल्म जग्गा जासूस के गाने गलती से मिस्टेक के लिए। वैसे तो चार साल की उम्र में रूपाली ने एक छोटा रोल निभाया था दीना पाठक की बेटी के रूप में, लेकिन अपना official debut as a child artist Rupali ने सात साल की उम्र में करा था उन्नीस सौ पिचासी की मूवी साहिब से। रूपाली के फादर ने शुरू से पढ़ाई लिखाई को प्रायोरिटी में रखा था अपने दोनों बच्चों के लिए, लेकिन उनका मानना था अगर एक्टिंग में अपना करियर बनाना भी है तब भी अपनी पढ़ाई जरूर पूरी करना। रूपाली ने अपनी स्कूलिंग की पढ़ाई और ग्रेजुएशन मुंबई से ही करी है। रूपाली ने एज अ लीड एक्ट्रेस के तौर पर अपना डेब्यू करा था जब वह तेरह साल की थी बंगाली मूवी बलिदान से, जिस दौरान उनके टेंथ के बोर्ड के एग्जाम्स भी थे। रूपाली ने थिएटर करना भी अपने कॉलेज के दिनों के दौरान ही शुरू कर दिया था और साथ में मॉडलिंग में भी अपना हाथ आजमाया था, जिसके बाद रूपाली ने अपना कदम रखा था छोटे पर्दे की तरफ और डेब्यू करा साल दो हज़ार में आए टीवी सीरियल सुकन्या से, जिसके बाद वह दिखी दो हज़ार दो में दिल है कि मानता नहीं, जिसमें रूपाली ने डबल रोल प्ले करा, जिसके बाद वह नजर आई टीवी सीरियल जिंदगी तेरी मेरी कहानी में। लेकिन अब तक टीवी सीरियल का हिस्सा बनने के बावजूद भी उन्हें वह कामयाबी नहीं मिली जिसकी वह हकदार थी। लेकिन दो हज़ार तीन में आए स्टार प्लस के टीवी सीरियल संजीवनी में डॉक्टर सिमरन के नेगेटिव रोल में उनकी अदाकारी को पसंद किया गया, जिसके कारण वह नॉमिनेट हुई थी इंडियन टेली अवार्ड्स के best actress in a negative role के लिए। रूपाली के करियर का सबसे बड़ा ब्रेक उन्हें दो हज़ार चार के टीवी सीरियल सारा भाई वर्सेस सारा भाई से मिला, जिसके बाद वह घर घर तक अपना नाम बनाने में कामयाब हो गई थी, जिसके कारण वह नॉमिनेट भी करी गई थी दो हज़ार पाँच में इंडियन टेली अवार्ड्स में best actress in a comic role में, जिसके बाद ऐसे और भी टीवी सीरियल थे जिसका वह हिस्सा रही, जैसे कहानी घर घर की, काव्यांजलि, यस बॉस, एक पैकेट उम्मीद, बा बहू और बेबी, आपकी अंतरा। साथ ही वह दो हज़ार छह में बिग बॉस के सीजन वन का भी हिस्सा रही। साथ ही वह फियर फैक्टर के सीजन दो में भी नजर आई। फिलहाल वह हिस्सा है साल दो हज़ार बीस में शुरू हुए स्टार प्लस के टीवी सीरियल anupama में। anupama show शुरू होने के कुछ समय बाद ही टी आर पी में सबसे पॉपुलर शोज की लिस्ट में शामिल हो गया था। मौजूदा समय में कोई भी दूसरा ऐसा शो नहीं है जिसकी इतनी बड़ी ऑडियंस है जो घर घर देखा जाता है, जिसका श्रेय मुख्य तौर पर रूपाली को ही जाता है। anupama show हिंदी रीमेक है बंगाली सीरियल शिरोमयी का। रूपाली जब तेईस साल की थी उनकी दोस्ती अश्विन वर्मा से हुई और दोस्ती रिलेशनशिप में बदल गई। पांच साल तक रिलेशन में रहने के बाद दो हज़ार तेरह में रूपाली ने अश्विन के साथ शादी कर ली। रूपाली फिल्मी बैकग्राउंड से ताल्लुकात रखने के बावजूद भी डाउन टू अर्थ है, उनमें जरा सा भी ईगो नहीं है, जो ये दिखाता है कि वह किस माहौल में पली बड़ी हैं। आपको वीडियो कैसी लगी हमें बताइएगा जरूर। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, साथ ही ऐसी और भी वीडियोस के लिए हमारे साथ जुड़ने के लिए चैनल सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा।